आज हम दिवाली के लिए एक ट्रेडिशनल मिठाई बनाएंगे जिसे हम मैना बर के लिए स्टोर भी कर सकते हैं तो चलिए रेसिपी की शुरुआत करते हैं और बनाते हैं कलरफुल खाजार एक कप मेंदा लिया है यह 150 ग्राम मेंदा है एक पिंची इतना नमक डालेंगे मिक्स कर लेंगे मोहिन के लिए देशी गी का इस्तमाल करेंगे अभी हम एक टेबल स्पून गी डाल रहे हैं मिक्स करके देख लेंगे आधी टेबल स्पून गी और डालेंगे अच्छे से mix कर लेंगे गी हमने एकदम अच्छे से mix कर लिया है और मेंदा जो है वो इस तरह से bind हो रहा है जिस तरह से breadcrumb का texture होता है वैसा हो गया है इतना मौइन हमें डालना है अंदर नौर्मल रूम टेंपरेचर का पानी हमने लिया है थोड़ा थोड़ा डालके आटा गुत लेते हैं पानी जादा नहीं डालना है थोड़ा थोड़ा डालके ही हम आटा गुतेंगे आटा हमें medium soft गुन्ना है ज्यादा एकदम soft भी नहीं और ज्यादा hard भी नहीं आप देख सकते है एक मिनिट आठे को मसल लेंगे एक मिनिट आठे को मसल लिया है एक तिहाई कब पानी डालके हमने आठा गुत लिया है दस मिनिट आठे को हम रेश्ट देंगे दस मिनिट हो चुकी है आठे का हम दो भाग कर लेंगे इस तरह से दो बराबर का हिस्सा कर लेंगे दो हिस्सा किया है इसमें से हम एक ले लेंगे इसके ओपर हम धक्कन लगा के रखेंगे ने दराटा सूप जाएगा और एक हिस्से बेसे इसका हम चार भाग करेंगे इस तरह से हम छार हिस्सा कर लेंगे हमने चार लोई बनाई है इसमें से एक लोई को इस तरह से थोड़ी स्प्रेट कर लेंगे औरेंज लिक्विड कलर लिया है हमने, इसका हम दो तिन डॉप डालेंगे, इसे इस तरह से मिला लेंगे, पहले हमने एक ड्रॉप डाला है और एक ड्रोप डालेंगे आपके पास अगर लिक्विड फूट कलर रही है तो आप पावडर कलर भी ले सकते हैं एकदम थोड़ा पानी में मिक्स करके आप लेख सकते हैं इस तरह से हमने ओरेंज कलर की एक लोई बना ली है इसी तरह से हम दूसरी लोई में lemon yellow color डालेंगे इसी तरह से हमने yellow color की भी एक लोई बना ली है तीसरी लोई में भी color डालेंगे rose red color लिया है इसका दो drop डालेंगे mix कर लेंगे यह भी हमने अच्छे से mix कर लिया है चौथी लोई में हम green color डालेंगे green color का भी डो drop डालेंगे mix कर लेंगे इसी तरह से green color की लोई भी ready हो गई है आपको अगर 4 color का नई बनाना है तो आप कोई भी 3 color का इस्तमाल करके बना सकते है या फिर कोई भी 2 color का इस्तमाल करके भी आप इस तरह से बना सकते है चारो लोई का हम लंबा रोल बना लेंगे इस तरह से और इसे थोड़ा इस तरह से spread कर देंगे थोड़ा चप्टा कर लेंगे चारो लोई को हम इस तरह से रेडी कर लेते हैं एक लोई जो हमने रखी थी इसे हम बेल लेते हैं इस तरह से थोड़ी हम इसे बेल लेते हैं हमने इसे इतनी बड़ी बेल ली है इसके उपर पहले ये एक रेड हिस्सा लगाएंगे इस तरह से अच्छे से इस तरह से spread करके लगाएंगे दबा के फिर यल्लो वाला लगा देंगे फिर ग्रीन वाला लगाएंगे अच्छे से दबा के इस तरह से लगा लेंगे और फिर लाश्ट में ये ओरेंज वाला इस तरह से अच्छे से दबा लेंगे इसे अभी हम इसे बेल लेंगे इस तरह से इसे पतला बेल लेना है हमने इसे चौपर पे ले लिया है और चौपर पे लेके इसे थोड़ा सा मोटा कर लेंगे थोड़ा सा बढ़ा कर लेंगे हमें इसे इतना मीडियम पतला बेलना है उपर मेल्टेट गी लगाएंगे गी को हमने थोड़ा सा गरम करके मेल्ट कर लिया है अच्छे तरह से इसे spread कर लेंगे अच्छे तरह से इस तरह से spread करना है अच्छे से हमने गी को फेला लिया है इसके उपर हम मेंदा डालेंगे इस तरह से हमें मेंदा डालना है सब जगा पर इस तरह से मेंदा डाल देंगे उपर मेंदा हमने अच्छे से डाल दिया है, अभी अब इसका रॉल बना लेंगे, इस तरह से इसका रॉल बना लेंगे, टाइट रॉल बनाना है, इस तरह से इसे चिपका लेना है, इसे हम नाइप से कट करेंगे, इस तरह से, एक सेंटीमिटर की लंबाई में हम इसे कट करेंगे, इस तरह से रॉल को कट कर लेते हैं, इस तरह से हमने कट कर लिया है, रॉल को हमने एक डीस में ले लिया है, अभी हम इसे थोड़ा बेल लेते हैं, ये जो चिपकाया हुआ भाग है इसे हब इस तरह से नीची की तरफ रखेंगे और इसे इस तरह से दबा लेंगे थोड़ा सा त्रासा दबाना है इस तरह से वापस एक बार में करके दिखाती हूँ इस तरह से रखे थोड़ा हमें स्लांट इसे प्रेस करना है इस तरह से थाक को हमने इसी तरह से दबा के तयार कर लिया है और आप देख सकते हैं कलर कितना अच्छा दिख रहा है इसे हम थोड़ा बेल लेते हैं इस तरह से इसे लंबा ही बेलना है हलके हाथ से थोड़ा ज्यादा हमें पतला नहीं करना है इस तरह से इसे बेल के तयार कर लेते हैं तेल ह पूरी को अंदर डाल देंगे, लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे फ्राइ करेंगे, अब देख सकते हैं दीरे से उपर आ रहा है, पूरी को अंदर डाल देंगे, पूरी पलट लेंगे, अब तक मीडियम फ्लेम थी, फ्लेम एकदम लो कर लेंगे और लो फ्लेम पे इसे फ्राइ करेंगे, नहीं तो अंदर से कच्छी रह जाएगी, इस तरह से दबा के उलट पलट के इसे फ्राइ करेंगे, इसका लेयर जो है वो अच्छे से खूलेगा, इस तरह से लो फ्लेम पे एकदम क्रिस्पी हो जाए तब तक इसे फ्राई करना है यह हो गया है तो इसे निकाल लेते हैं इस तरह से हम सब फ्राई कर लेते हैं खाजा को हमने फ्राई कर लिया है अभी हम चासनी बनाएंगे एक कप चीनी लिए है एक तीहाई कप पाने डाल देंगे गेस चालू करेंगे मिडियम फ्लेम पे लगतार चलाके चीनी को मेल्ट कर लिया है चासनी थोड़ी घाड़ी हो जाए तब तक हम इसे उबाल लेंगे लोट व्रम पे चासनी को हमने 4-5 मिनट उबाल लिया है और ये थोड़ी घाड़ी हो गई है आप देख सकते है इसे चेक कर लेते हैं फुड़ा थंडा होने देंगे इसके बाद चासनी को चेक करेंगे चासनी एकदम घाड़ी बन गए है अब देख सकते हैं इस तरह की चासनी बननी चाहिए गैस ओफ कर देंगे चार सिपाय चीलाईची के दाने हमने निकाले ये डाल देंगे एक टीस्पून रोज वोटर फ्यू सेकंड हम गैस को ओन कर देंगे गैस ओफ कर देंगे 30 सेकंड के लिए हमने चासनी को उबाला है इस तरह से इतनी गाड़ी चासनी हमें बनानी है एक डीस में हमने खाजा को इस तरह से रग दिया है गरम चासनी इसके उपर डालेंगे चासनी को हमें ठंडा नई करना है गरम गरम चासनी ही उपर डालना है इस तरह से थोड़ी थोड़ी चासनी उपर डाल देंगे स्वीट खाजा रेडी है इसे room temperature पर आ जाए तब तक ठंडा कर लेना है उसके बाद इसे airtight container में भरके आप एक महिने के लिए store कर सकते हैं recipe आपको पसंद आए तो इसे like करे, share करे और मेरी चनल को subscribe करे comment box में लिख के मुझे जरूर बताए कि आपको ये recipe कैसी लगी तो मिलते हैं अगले और एक नई वीडियो के साथ में